गुरु गोबिंद सिंह सिखों के दसवें गुरु थे। इसके अलावा वह एक दार्शनिक, कवि और महान योद्धा थे। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है तीश पांडे और ये एक पर्सनालिटीज वीडियो की सीरीज है जिसमें हर एक पर्सनालिटी पे मैं आपको बताऊंगा। ये बहुत ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले I request everyone कि आप इस वीडियो को लाइक करें और इस, इस पर कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप इस चैनल पे यूपीएससी रिलेटेड सब्जेक्ट्स को भी पढ़ सकते हैं जिनके प्लेलिस्ट हम लोगों ने बनाया है। ये सारा कंटेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो जो भी सीरियस यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं वो वाइस सर को कांटेक्ट कर सकते हैं on WhatsApp seven two double zero six eight one six seven five test series और फाउंडेशन वीडियोस के लिए। अर्ली लाइफ। गुरु गोबिंद सिंह का जन्म 22 दिसंबर सोलह सौ छियासठ को पटना में गुरु तेग बहादुर और उनकी पत्नी गुजरी के घर हुआ था। जन्म के समय उनका नाम गोविंद राय रखा गया था। वे दंपति के एकमात्र संतान थे। उनके पिता सिखों के नौवें गुरु थे और गोविंद राय के जन्म के समय असम में एक प्रचार यात्रा पर थे। उनके पिता अक्सर दौरा करते रहते थे, इसलिए उन्होंने स्थानीय राजा के संरक्षण में अपने परिवार को छोड़ दिया था। 1670 में तेज बहादुर चक नानकी गए और अपने परिवार से उन्हें मिलाने का आह्वान किया। 1671 में गोविंद राय ने अपने परिवार के साथ दानापुर से यात्रा की और यात्रा पर ही अपनी बुनियादी शिक्षा प्राप्त करना शुरू कर दिया। उन्होंने फारसी, संस्कृत और मार्शल कौशल सीखा। वह और उनकी माता आखिरकार 1672 में आनंदपुर में अपने पिता के साथ जुड़ गए, जहां उनकी शिक्षा जारी रही। Establishment of Khalsa. Govind Rai को औपचारिक रूप से 1676 में बैसाखी के दिन गुरु बनाया गया था। वह एक बहुत ही बुद्धिमान और बहादुर लड़के थे, जिसने बड़ी त्रासदी से त्रासदी के बावजूद <coughs> केवल विवेक और परिपक्वता के साथ गुरु पदवी की जिम्मेदारी संभाली। मुगलों के साथ तनावपूर्ण संबंधों में संबंधों को ध्यान रखते हुए उन्होंने समर्पित योद्धाओं की एक मजबूत सेना बनाने का सेना बनाने पर ध्यान केंद्रित किया, जो सभी मानवता की गरिमा की रक्षा का महान उद्देश्य के लिए लड़ते हुए अपने जीवन को खुशी से बलिदान करेंगे। उन्होंने सिखों के सभी अनुयायियों से बैसाखी के दिन 13 अप्रैल 1699 को आनंदपुर में एकत्रित होने का अनुरोध किया। मंडली में उन्होंने पानी और पातशाह का मिश्रण बनाया और इस मीठे पानी को अमृत कहा। उन्होंने तब स्वयंसेवकों के लिए कहा जो गुरु के लिए अपने जीवन का बलिदान करने के लिए तैयार हैं। वह खालसा से जुड़े। पांच लोगों ने स्वेच्छा से खालसा को अपनाया और गोविंद राय ने इन पांच आदमियों को अमृत दिलाया और उन्हें अंतिम नाम सिंह दिया। उन्होंने स्वयं अमृत भी लिया और गोविंद सिंह नाम अपना अपनाते हुए एक बपतिस्मा प्राप्त सिख बन गए।
कई अन्य पुरुषों और महिलाओं को भी सिख धर्म में दीक्षा दी गई। गुरु गोविंद सिंह ने तब फतवाओं के पाँच अनुच्छेदों की स्थापना की, जिन्होंने बपतिस्मा वाले खालसा सिखों की पहचान की। खालसा के पाँच प्रतीक थे। पहला था केश, जिससे सभी गुरु और ऋषि मुनि धारण करते हुए आए थे। दूसरा था कांघा, एक लड़की की कंघी। तीसरा था कारा, एक धातु का कंगन। चौथा था कचेरा, कपास का कुछ सफूर्ति के लिए और कृपान, एक कटी हुई घुमावदार तलवार। खालसा आदेश की स्थापना के बाद गुरु गोविंद सिंह और उनके सिख योद्धाओं ने मुगल सेनाओं के खिलाफ कई बड़ी लड़ाइयाँ लड़ी। भानगनी की लड़ाई, बदायूं की लड़ाई, गुलेर की लड़ाई, निर्मोहगढ़ की लड़ाई, बसोली की लड़ाई, आनंदपुर की लड़ाई और मुक्तसर की लड़ाई उन लड़ाइयों में से थी। गुरु के दो बड़े बेटे बेटों सहित कई बहादुर सिख सैनिकों ने लड़ाई में अपनी जान गंवा दी। उनके छोटे बेटे बेटों को मुगल सेनाओं ने पकड़ लिया और उन्हें इस्लाम में परिवर्तित होने के लिए मजबूर किया। युवा लड़कों युवा लड़कों ने इनकार कर दिया और एक दीवार के अंदर ज़िंदा चुनवा कर उनकी हत्या कर दी गई। गुरु गोबिंद सिंह ने अपने बेटों के दुखद नुकसान के बावजूद बहादुरी से लड़ाई जारी रखी। जब तक मुगल बादशाह औरंगज़ेब ने शासन किया, तब तक सिखों और मुगलों के बीच लड़ाई जारी रही। 1707 में औरंगज़ेब की मृत्यु हो गई और उसका बेटा बहादुर शाह सम्राट बन गया। बहादुर शाह गुरु गोबिंद का सम्मान करते थे और उनके प्रवचनों में शामिल होते थे। हालाँकि सरहिंद के नवाब वज़ीर खान को सम्राट और गुरु के बीच दोस्ताना संबंध पसंद नहीं थे और उन्होंने गुरु गोबिंद सिंह की हत्या की योजना तैयार की। डेथ। 1708 में सरहिंद के नवाब वज़ीर खान ने दो पठानों, जमशेद खान और वाशिल बेग को गुरु की हत्या के लिए भेजा। जमशेद खान ने गुरु को दिल के नीचे घाव कर दिया। घाव का इलाज एक यूरोपीय सर्जन द्वारा किया गया था, लेकिन यह कुछ दिनों के बाद फिर से खुल गया और गहरा रक्तस्राव होने लगा। गुरु गोबिंद सिंह को लगा कि उनका अंत निकट है और उन्होंने गुरु ग्रंथ साहिब को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। उनका निधन 7 अक्टूबर 1708 को नांदेड़ में हुआ। तो ये थी गुरु गोबिंद सिंह जी की जीवनी। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो इसलिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।